दिल्ली का चुनाव ये दिल्ली के लिए तो है ही, लेकिन दिल्ली के चुनाव की ओर पूरे देश की निगाहें भी लगी है, क्योंकि आज देश के अंदर जिस प्रकार की असमंजस की परिस्थिति निर्माण हो रही है, जिस प्रकार से कुछ लोग मिलकर इस देश में अराजकता फैलाने का काम कर रहे हैं, जिस प्रकार से अशांति इस देश के अंदर फैलाई जा रही है, मैं पूछना चाहता हूं, मोदी जी ने नागरिकता का विधेयक लाया और नागरिकता संशोधन कानून तैयार किया, क्या गलत किया? जो हमारे भाई पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में रहते थे, हमारे हिंदू भाई, हमारे सिख भाई, हमारे बौद्ध भाई, हमारे जैन भाई, जिन परिवारों को केवल धर्म के आधार पर वहां प्रताड़ित किया गया, उनकी मां बहनों पर अत्याचार हुए, उनकी सारी संपत्ति छीन ली गई, इसलिए उनको अपने पैतृक राष्ट्र भारत में आना पड़ा। भारत में आने के बाद बीस बीस तीस तीस सालों से यहां रहते हैं, लेकिन कोई सुविधा नहीं पा पाते क्योंकि यहां की नागरिकता नहीं मिली। ऐसे प्रताड़ित लोगों को नागरिकता देने के लिए कानून तैयार किया, जिस कानून के कारण हमारे हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन जो वहां से आए हैं, प्रताड़ित होकर आए हैं, उनको नागरिकता मिलेगी। किसी की नागरिकता छीनने का कानून नहीं है, नागरिकता देने का कानून है। लेकिन जानबूझकर इस देश में एक प्रकार की ऐसी परिस्थितियां निर्मित की जा रही है जिसके चलते आपकी नागरिकता छीन ली जाएगी, आपको देश से बाहर निकाल दिया जाएगा। वोटों की राजनीति के लिए एक प्रकार से लोगों में भेद तैयार करके और आमने सामने की लड़ाई हो और ये देश अंदर से खोखला हो, इस प्रकार का प्रयास किया जा रहा है। दोस्तों, जहां मोदी जी के नेतृत्व में भारत एक मजबूत देश के रूप में उभर रहा है, जहां हम देखते हैं कि दुनिया की चौपाल में दुनिया के पांच प्रमुख देश एक साथ बैठते हैं तो कहते हैं अगर भारत नहीं है तो ये चौपाल अधूरी है, भारत के बिना इस चौपाल को कोई मतलब नहीं है। मोदी जी ने भारत की परिस्थितियां के एक मजबूत देश के रूप में आज जब भारत पूरी दुनिया में काम कर रहा है, ऐसे समय भारत को अंदर से खोखला करने का काम कुछ लोग करते हैं। और दुर्दैव ऐसा है कि कांग्रेस जैसी पार्टियां, आप जैसी पार्टियां, इनके पीछे छिप छिप कर ये सारे के सारे लोग इस प्रकार की कार्रवाई करते हैं। आप देखिए, मोदी जी ने देश में वो करके दिखाया जो कभी हमने कल्पना नहीं की थी। सत्तर सालों से हमारी छाती में नासूर था कि हमारे देश का तिरंगा शान के साथ कश्मीर में लहरा नहीं पाता, देश का संविधान कश्मीर में अपमानित होता है। मोदी जी ने तीन सौ सत्तर को हटाकर ये परिस्थिति ला दी। इस छब्बीस जनवरी को जम्मू और कश्मीर की हर गली में तिरंगा शान से लहरा रहा था और भारत के संविधान का सम्मान हो रहा था। और इसलिए इस भारत को खोखला करने का प्रयास कुछ लोग कर रहे हैं। हम जानते हैं दिल्ली के शाहीन बाग में क्या हो रहा है, वहां किस प्रकार की बातें हो रही है। कोई वहां आकर कहता है पाकिस्तान की सरकार बहुत अच्छी है, कोई कहता है हम तो पाकिस्तान गए थे साहब, वहां की आवाम बहुत अच्छी है, उनको तो पाकिस्तान की आवाम अच्छी लग रही है, वहां का शासन अच्छा लग रहा है। कोई शर्जील इमाम कहता है मैं तो पांच लाख लोग लूंगा और भारत से असम को तोड़ दूंगा, मैं तो कुछ लाख लोगों को लेकर नॉर्थ ईस्ट को भारत से तोड़ दूंगा। और जे एन यू में कुछ लोग कहते हैं भारत तेरे टुकड़े होंगे पचास, और ऐसे लोगों पर एफ I R होता है और उनके ऊपर चार्जशीट दाखिल करनी है तो उस चार्जशीट को मान्यता देने की फाइल केजरीवाल जी के पास जाती है। केजरीवाल जी उसको साइन नहीं करते, उनके ऊपर चार्जशीट दाखिल नहीं करते। और इसलिए दिल्ली के इस चुनाव में यह सवाल भी केजरीवाल जी को पूछना पड़ेगा, भाई बताइए आप देश के साथ हैं या टुकड़े टुकड़े करने वालों के साथ हैं? आप देश के साथ खड़े हैं या जो भारत तेरे टुकड़े होंगे पचास कहते हैं उनको बचाने के लिए आप लगे हैं? और इसलिए ये सारे के सारे लोग मिलकर सत्ता के लिए इस देश को खोखला करने का काम कर रहे हैं। भाइयों, जब आठ तारीख को माननीय सुभाष जी के कमल का बटन हम दबाएंगे तो केवल सुभाष जी को वोट नहीं होगा, ये वोट एक ताकत होगी मोदी जी के इरादों को, ये वोट एक ताकत होगी उन इरादों को जिन्होंने तीन सौ सत्तर खत्म किया, ये ताकत होगी मोदी जी को जिन्होंने भारत को एक मजबूत देश बनाया, ये ताकत होगी मोदी जी को जो भारत को एक महासत्ता की ओर ले जा रहे हैं, और ये ताकत होगी मोदी जी को कि मोदी जी आप संघर्ष करो, देश आपके साथ है, दिल्ली आपके साथ है, ये कहने वाला ये चुनाव है। और इसलिए मेरा विश्वास है आठ तारीख को कमल का बटन दबेगा, ग्यारह तारीख को कमल खिलेगा, दिल्ली में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी और भाई सुभाष जी रिकॉर्ड वोटों से चुनकर आएंगे। इसके लिए आपका आशीर्वाद मांगता हूं और अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की।
भारत माता की, भारत माता की।